कवरेज एरिया के बेसिस पे मरीन इंश्योरेंस को तीन टाइप में डिवाइड कर सकते हैं, हल और मशीनरी इंश्योरेंस, दूसरा है कार्गो इंश्योरेंस और तीसरा है फ्राइट इंश्योरेंस। यानी कि जो इंश्योरेंस पॉलिसी ली जाती है मरीन इंश्योरेंस में, उसमें किस चीज़ को आप प्रोटेक्ट कर रहे हो, आप हल यानी कि जो मशीनरी जो शिप है उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो, या फिर शिप पे जो कार्गो सामान लेके जाते हैं उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो, उसके लिए इंश्योरेंस ले रहे हो, या फिर फ्राइट के लिए इंश्योरेंस ले रहे हो। तो इन तीनों को ही हमने मरीन इंश्योरेंस के वीडियो में डिस्कस कर रखा है, आप प्लेलिस्ट देखेंगे वहाँ पर मिल जाएगा मरीन इंश्योरेंस के वीडियो में। क्लियर। अब यहाँ पर बात करेंगे कि जो different type of marine insurance policies हैं based on structure of contract, यानी कि उनका स्ट्रक्चर कैसा है कॉन्ट्रैक्ट का, उसके बेसिस पे मरीन इंश्योरेंस पॉलिसीज के कितने टाइप होते हैं। तो सबसे पहला है Voyage पॉलिसी। यहाँ पे कोई सीरियल नंबर नहीं है, यानी कि हम यहाँ पर पहले डिस्कस कर रहे हैं Voyage पॉलिसी को। देखिए Voyage का मतलब होता है लॉन्ग जर्नी बाय सी, यानी कि लॉन्ग जर्नी बाय सी, समुद्र के रास्ते जब कोई आप एक जर्नी किसी एक जगह से दूसरी जगह स्टार्ट करते हैं तो एक जर्नी जो आप करते हो समुद्र के रास्ते उसी को Voyage कहते हैं। ठीक है, तो under this policy the insurance company agrees to cover the losses और damages caused to the subject matter during a specific voyage. तो यहाँ पर क्या होता है कि आपकी किसी एक जर्नी को प्रोटेक्ट किया जाता है, यानी कि सपोज करें कि विशाखापट्टनम से कोलंबो जो है शिप को जाना है, तो उस एक जर्नी में अगर आपने हल का इंश्योरेंस लिया है तो हल का प्रोटेक्शन किया जाएगा, अगर आपने कार्गो का इंश्योरेंस लिया था तो कार्गो प्रोटेक्ट किया जाएगा उस एक जर्नी में, अगर आपने जो है फ्राइट का इंश्योरेंस लिया था तो फ्राइट को जो है उस एक जर्नी के लिए प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो Voyage पॉलिसी मतलब कि किसी एक जर्नी का इंश्योरेंस होता है, किसी एक जर्नी में अगर हल या फिर कार्गो या फिर फ्राइट में से किसी को नुकसान होता है, जो भी सब्जेक्ट मैटर है उसको नुकसान होता है, तो उसको वहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाएगा। क्लियर। तो it expires on reaching its destination irrespective of the time it takes to reach there, यानी कि जब वो पूरी जर्नी कर लेता है तो वहाँ पर पॉलिसी खत्म हो जाएगी। यहाँ पर टाइम से मैटर मतलब नहीं होता है, यानी कि विशाखापट्टनम से कोलंबो तक पहुँचने में चाहे आपको तीन दिन लग जाए चाहे चार दिन लग जाए, लेकिन विशाखापट्टनम से शिप निकली और कोलंबो तक पहुँच गई तब तक वो इंश्योरेंस जो है कवर करेगा। जैसे ही वो कोलंबो पहुंचेगी इंश्योरेंस वहाँ पर खत्म हो जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा। क्लियर। तो जनरली ये जो छोटे स्मॉल एक्सपोर्टर्स होते हैं जो कि शिप के जरिए सामान भेजते हैं कभी कभार, तो उनके जरिए जो है ये Voyage पॉलिसी लिया जाता है। तो Voyage पॉलिसी समझ गए होंगे कि एक जर्नी को जो है यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाता है, किसी एक जर्नी को प्रोटेक्ट किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट जो पॉलिसी है that is time policy. Time policy नाम से क्लियर है कि it is issued for a fixed period of time, यानी कि आपको एक साल के लिए जो है वहाँ पर टाइम पॉलिसी सपोज करें कि हमने इशू कर दिया, तो अब आप एक साल में कितनी भी जर्नी आप कर रहे हो सभी जर्नी को प्रोटेक्ट किया जाएगा एक साल तक के लिए। There may be any number of voyage during this period, यानी कि आपने एक साल के लिए आपने मरीन इंश्योरेंस से रखा है तो इस एक साल में आपका कितना भी आप जो है कोलंबो से विशाखापट्टनम आ रहे हैं, विशाखापट्टनम से कोलंबो जा रहे हैं या फिर किसी और कंट्री में जा रहे हैं, तो सभी जो है Voyage को यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाएगा इस इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत जब तक कि वो इंश्योरेंस पॉलिसी लिया है, यानी एक साल के लिए, तो एक साल के लिए सभी रास्ते को, सभी जर्नी को वहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाता है। तो generally the insurance company issues this policy for one year, however the period may vary depending on the agreement between the both parties. तो जनरली एक साल के लिए इशू किया जाता है, लेकिन अगर दोनों पार्टी बात करते हैं तो वहाँ पर एक साल से ज़्यादा का भी वहाँ पर टाइम पॉलिसी दे दिया जाता है। तो टाइम पॉलिसी में एक जर्नी को नहीं प्रोटेक्ट किया जाता, बल्कि आपको वहाँ पर एक ड्यूरेशन दिया जाता है कि एक साल तक के लिए आपको ये पॉलिसी दे दी जा रही है, एक साल के अंदर आप कितना भी जर्नी करिए, हम सभी जर्नी को प्रोटेक्ट करेंगे। क्लियर। नेक्स्ट जो है मिक्स्ड पॉलिसी। मिक्स्ड पॉलिसी नाम से क्लियर है कि यहाँ पर वॉइस और टाइम पॉलिसी दोनों ही इन्वॉल्व होते हैं। तो the insurance company agrees to cover the loss और damage to the ship for a particular voyage till a particular period of time. Clear. तो यहाँ पर क्या है कि कई बार होता है कि लंबी जर्नी होती है, तो लंबी जर्नी होती है तो वहाँ पर एक दो तीन चार दिन में नहीं बल्कि छः छः महीने में जो है वहाँ पर शिप के जरिए जो है वहाँ पर सामान को लेके जाया जा रहा है। तो यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर Voyage को किसी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए कवर किया जाता है, तो दैट इज मिक्स्ड पॉलिसी, यानी कि यहाँ पर टाइम भी होता है और यहाँ पर Voyage भी होता है। क्लियर। नेक्स्ट है ओपन पॉलिसी। नाम से क्लियर है, इसको हम फ्लोटिंग पॉलिसी भी कहते हैं। तो, तो यहाँ पर क्या होता है कि जब तक पॉलिसी रहेगी तब तक आप कितना भी ट्रांजिट कर रहे होगे सभी ट्रांजिट को यहाँ पर कवरेज दिया जाएगा। तो provide coverage for an indefinite number of transit journeys during the subsistence of the policy. Subsistence का मतलब क्या होता है? एग्जिस्टेंस, यानी कि जब तक पॉलिसी एग्जिस्ट करेगी तब तक जितना भी ट्रांजिट आप करेंगे सभी ट्रांजिट को कवर यहाँ पर किया जाएगा। तो it is beneficial for the companies which are involve in high volume trade, यानी कि ऐसी कंपनीज जो बहुत ज़्यादा मात्रा में ट्रेड करती हैं, व्यापार करती हैं शिप के जरिए, उनके लिए जो है ये ओपन पॉलिसी वहाँ पर बेनिफिशियल होती है। As they are saved from taking an insurance policy on each transit journey, यानी कि हर बार जो है हर जर्नी के लिए आपको अलग अलग यहाँ पर पॉलिसी नहीं लेनी पड़ती है। क्लियर। तो उसको ओपन पॉलिसी कहते हैं, यानी कि यहाँ पर जब तक पॉलिसी चलेगी तब तक जितने भी ट्रांजिट करेंगे सबको वहाँ पर कवरेज मिलती है, तो उसको कहते हैं ओपन पॉलिसी। क्लियर। नेक्स्ट जो टाइप ऑफ पॉलिसी है that is single vessel policy and fleet policy. तो होता क्या है कि बहुत सारे ऐसे शिप ऑनर्स होते हैं जिनके पास सिर्फ एक जो है शिप होता है, वहीं पर बहुत सारे ऐसे शिप ऑनर है जिनके पास मल्टीपल शिप होता है। क्लियर, मल्टीपल वहां पर उनके पास जहाज होती हैं। तो अब ऐसे में जो शिप ऑनर है उनके पास दो ऑप्शन होता है, या तो वो जो है किसी एक पॉलिसी, एक शिप के लिए एक पॉलिसी परचेज करें, या फिर एक ही पॉलिसी में उनके पास जितने भी शिप हैं सभी को जो है वो वहां पर कवर कर लें। तो जब कोई शिप ऑनर किसी एक शिप के लिए एक जो है पॉलिसी परचेज करता है तो उसको कहते हैं single vessel policy, insures only a single ship of the insured. यहाँ पर क्या होता है सिंगल वेसल पॉलिसी में जो इंश्योर्ड है उसके किसी एक सिंगल शिप को ही वहाँ पर इंश्योरेंस कवरेज मिलेगी। वहीं पर जब कोई पर्सन, जब कोई शिप ऑनर जो है वो अपने यहाँ पर उसके यहाँ पर जितने भी शिप हैं सभी के लिए जो है कवरेज लेता है तो उसको कहते हैं fleet policy. Clear, under which a fleet of ships is insured under single policy. Fleet आपने देखा होगा कि जब भी पीएम कहीं से गुजरते हैं तो उनकी पूरी फ्लीट जा रही होती है, यानी कि उनके साथ बहुत सारी गाड़ियाँ जा रही होती हैं। तो फ्लीट पॉलिसी यहाँ पर भी क्या हो गया कि जब किसी शिप ऑनर के पास बहुत सारे शिप होते हैं और जब वो सभी शिप को एक ही इंश्योरेंस पॉलिसी से कवर करता है तो उसी को कहते हैं फ्लीट पॉलिसी। क्लियर। नेक्स्ट जो है Unvalued policy and valued policy. तो देखिए Unvalued पॉलिसी का मतलब क्या हो गया यहाँ पर कि the insurance company does not assign a value to the things insured, यानी कि जो वेसल है या फिर कार्गो है उसके वैल्यू को जो है पहले असाइन नहीं करती यहाँ पर, ठीक है। जब वो पॉलिसी अंडरराइट होती है तो उस वक्त जो है इसको जो है वहाँ पर असाइन नहीं करती है वैल्यू को। The valuation of the property is done only after the claim of insurance has been filed. जब क्लेम जो है फाइल किया जाता है इंश्योरेंस का तब जो है उसका वैल्यूएशन किया जाता है। क्लियर कि कितना जो है उसको पेमेंट किया जाएगा, कि कितने वैल्यू का जो है शिप था, कार्गो था, वो सब जो है जब क्लेम किया जाता है तब जो है वहाँ पर उसकी वैल्यूएशन की जाती है। पहले यानी कि पॉलिसी लेते वक्त जो है वहाँ पर वैल्यूएशन नहीं की जाती है। Clear. However for a successful claim the true value of the property has to be proved by the insured by way of invoices और एस्टिमेट्स बिफोर द वैल्यूएशन. तो इस केस में यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि जो है ट्रू वैल्यू वहाँ पर प्रूव करना पड़ेगा जो इंश्योर्ड है उसको इनवॉइसेस के जरिए या फिर जो भी एस्टिमेट्स हैं उसके जरिए जो है उसको बताना पड़ेगा कि मेरी जो भी नुकसान हुआ वो इतने वैल्यू का था। तो Unvalued पॉलिसी, Unvalued पॉलिसी नाम से क्लियर है कि यहाँ पर जो वैल्यू लगाई जाती है शिप की या फिर वेसल की या फिर कार्गो की, वो जो है क्लेम के टाइम पे लगाई जाती है, पॉलिसी लेते वक्त जो है वहाँ पर उसकी वैल्यू को नहीं लगाया जाता है। इसी तरीके से जो दूसरा है दैट इज वैल्यूड पॉलिसी, नाम से क्लियर है। तो वैल्यूड पॉलिसी में क्या होगा कि जो इंश्योर्ड प्रॉपर्टी है उसको शुरुआत में ही जब जो है वहाँ पर प्रॉपर्टी जब पॉलिसी ली जा रही होती है तभी जो है उसकी वैल्यूएशन कर ली जाती है। The insured property is given a specific value when the policy is issued and before any claims are made. यानी कि यहाँ पे जो भी चीज़ इंश्योर की जा रही है उसकी वैल्यूएशन पहले ही कर ली जाती है। When the claim is made by the insured a pre estimated और the specified amount is given which does not depend on the amount of loss incurred by the insured. तो यहाँ पर क्या होता है प्रॉब्लम कि अगर सपोज करें कि जब लॉस होता है तो लॉस के टाइम पे ज़्यादा वैल्यू का सामान नुकसान हो गया, लेकिन आपने जो पॉलिसी ली थी उस वक्त जो है कम वैल्यू में लिया था, तो जो आपने पॉलिसी ली थी उस वक्त जो वैल्यूएशन की गई थी वही अमाउंट आपको मिलेगा, चाहे आपका लॉस जो है वो ज़्यादा अमाउंट का हुआ हो। जब पॉलिसी आपने ली थी उस वक्त जो वैल्यू थी वही जो है वहाँ पर आपको क्लेम मिलेगा, उसी के लिए क्लेम मिलेगा। क्लियर। तो the depreciation of the property also does not affect the amount of claim under a valued policy. तो यहाँ पर वैल्यू पॉलिसी में जो डिप्रिसिएशन का इफेक्ट होता है वहाँ पर भी उसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो वैल्यूएशन स्टार्टिंग में हो गई उसी को जो है आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा, डिप्रिसिएशन का कोई भी इफेक्ट यहाँ पर नहीं पड़ेगा। वहीं पर जो नेक्स्ट पॉलिसी है that is port risk policy. तो Port रिस्क क्या होता है कि बहुत बार क्या होता है कि शिप जो है वो डॉक पे या जाके खड़ी हो जाती है, तो डॉक पे जाने के बाद या फिर उस शिप की मरम्मत के लिए जो है वहाँ पर डॉक पे भेज दिया जाता है। तो जब वहाँ पर जाती है तो वहाँ पर अगर कोई डैमेज होता है जो है शिप को, तो उस केस में जो है इंश्योरेंस कवरेज जो होता है उसको हम Port रिस्क पॉलिसी कहते हैं। तो cover ships that are either docked और are undergoing repair works at the port. तो जब Port पे जो है रिपेयरिंग हो रही है या फिर डॉक पे जाके खड़े हैं, उस वक्त अगर शिप को कोई नुकसान पहुँच जाता है तो उस शिप, उस जो है नुकसान को कवर करने के लिए, जो कवर करने के लिए जो पॉलिसी ली जाती है वो होती है port risk policy. It provide coverage for physical damage to the vessel as well as protection and indemnity. Clear? तो इसके अलावा जो है आपको अलग-अलग बुक्स में वैगर पॉलिसी मिलेगा। वैगर पॉलिसी में क्या होता है कि जो इंश्योर्ड होता है उसका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता ही नहीं है जिसके लिए उसने जो इंश्योरेंस लिया है, तो वहाँ पर जो है insurance company waiver policy provide कर देती है। वहीं पर नेम पॉलिसी है। नेम पॉलिसी में क्या होता है कि शिप का जो नेम है उसके नाम से जो है पॉलिसी लिया जाता है, तो नेम पॉलिसी। इसी तरीके से एक पॉलिसी है जिसको कहते हैं ब्लॉक पॉलिसी, जहां पर सभी टाइप के रिस्क को जो है वो कवर किया जाता है। अगर इंश्योरेंस ने किसी इस चीज़ को स्पेसिफाई ना किया हो तो सभी टाइप के रिस्क को जो है वहाँ पर कवर किया जाता है, तो उस टाइप की पॉलिसी को हम ब्लॉक पॉलिसी कहते हैं। क्लियर? तो ये जो है डिफरेंट टाइप ऑफ पॉलिसीज़ हैं जो कि मरीन इंश्योरेंस में होते हैं। कौन-कौन से थे? Voyage policy, time policy, mixed policy, open policy, single vessel policy, fleet policy, unvalued policy, valued policy, port risk policy, waiver policy, name policy, block policy. Wish you all the best, keep watching.